आज भारत और बांगलादेश के बीच निदाहस ट्रोफी का फाइनल मैच था बांगलादेश ने 20 ओवर में 166 रन बनाएं और भारत को जीतने के लिए 166 रन बनाना था रोईच शर्मा ने शांदार अर्षतक जड़ा लेकिन उनके आउट होने के बाद भारत की पारी काफी धीमी हो गई थी भारत को केवल 12 बॉल पर 34 रन बनाने थे मैच जीतने के लिए भारत की जीत काफी मुश्किल दिखाई दे रही थी लेकिन दिनेश कार्तिक की शांदार और ताबर तोब बल्लेबाजी के कारण भारत ये मैच चार विकिट से जीत गया दिनेश कार्तिक ने केवल 8 बॉल पर 29 रन बनाए जिसमें उन्होंने 2 चौके और 3 छक्के जड़े गौर तलब है कि आखरी बॉल पर मैच जीतने के लिए बारत को 5 रन चाहिए थे और दिनेश कार्तिक ने छक्का मार कर बारत को एक शांदार जीत दिला दी वाल गोजब कर दो कि बारत को रनाव जे जितने पीदार